हलो एब्रिवन तो एक बार फिर से आप से भी का स्वागत है मेरे चैनल पे मैं हूँ आपका आविश्कारी अभी और सामने लगी हुई है हॉंडा की एलिवेट बात करेंगे इसी एलिवेट के बारे में वेरियंट प्राइस माइलेज सारे कुछ इस वीडियो में कवर होने व वीटेक डियो एचसी जो हॉंडा बोलती है और काफी रिफाइन इसकी एंजन है अब बात करें फोर सिलेंडर सिक्स मैनुवल ट्रांस्मिशन के साथ आ जाती है पावर ट्रेल की बात करें वन प्वेंटी वन यसकी इसमें पावर मिल जाती है और वन फॉर्टी फाइफ नि इसकी विड्थ है सामने से भी काफी चौड़ी है अगर हाइट की बात करें 1650 mm और वील बेस आपको 2650 mm का इसमें आपको मिलता है काफी लंबी भी है इसमें आपको काफी अच्छा कमफर्ट भी मिलने वाला है इन फैक्ट यह एक SUV वेरियंट है तो इसमें आपको ग्राउं जो भी है वह आपको max2 max 210-208 के आसपास आपको ग्राउंड क्लेरेंस प्रोवाइड करते हैं पर इसमें Honda में आपको 220 mm की Ground clearance इसमें आपको मिल जाती है अब अगर बात करें इसके safety profile की इसमें आपको क्या-क्या मिलता है तो सबसे पहले अगर आप देखोगे यहाँ एक छोड़ा से camera दिख रहा है जो कि यह prove करता है कि इसमें ADAS function है कौन से ADAS है तो level 2 इसमें आपको मिल जाता है जो कि काफी सारे feature के साथ आता है सबसे पहले बात करें इसे safety feature की तो six year bag के साथ आती है ABS with EVD उसके बाद ace body structure बोलती है company इसकी जो body की जो structure है वो काफी जो है durable है काफी जो है मजबूत ही है then अगर बात करें health start assist vehicle stability control electronic brake distribution जैसे safety feature इसमें और भी safety feature मिलते है लेकिन अगर focus अगर करें तो इसमें आपको Honda sense मिलता है जो की front में जो मैंने आपको बताया यहाँ जो camera मैंने आपको दिखाया इसमें आपको डे सारे function मिलते हैं like adaptive cruise control lane keep assist मिल जाता है collagen mitigation braking system road departure mitigation braking system जैसे feature आपको high-tech feature आपको मिल जाते हैं काफी अच्छी बात है then अगर बात करें इसके एक showroom price की तो 14.89 lakhs जो है इसकी एक showroom है और अगर बात करें इसके on-road price की तो मैं अभी कोर्भा में Shubh Motors आया हूँ जो की यहाँ पे आपको on-road prices की 17.40 lakh किसकी आस-पास आती है इसके साथ आपको warranty भी मिलता है 3-year का unlimited km की warranty मिल जाती है आप इसे extend करके 5-year तक upgrade कर सकते हो like इसमें fuel tank 40-liter की है और boot capacity जो है इसके सबसे बड़ी है 458-liter की इसमें आपको boot capacity मिल जाती है design profile वगरा बात करेंगे तो front में आपको ये वही आपको DRL यहां मिल जाता है और जिस तरह से आपको Honda City में जिस तरह से आपको मिलती है 9-array यहाँ पे आपको मिलता है 7-array मिलता है देखो आप यहाँ पे देख लो इसमें आपको 4 इधर और 3 इधर आपको LED प्रोजेक्टर लैम्प इसमें आपको मिल जाता है देन अगर बात करें इसके जो है fog lamp की ये भी आपको जो है प्रोजेक्टर बेस मिलता है सारे function LED में इसके जितने भी है सारे LED वर्क आपको मिलते है सबसे बड़ा जो है इसमें तो सबसे नोटीस करने वाले इसकी जो बड़ी सी ग्रिल है जो कि काफी boxy design में है जो काफी अच्छी लग रही है हॉंडा का बीच में logo दिया हुआ देन क्रोम का वर काफी अच्छा खासा इसमें आपको किया हुआ आपको हर जगा इसमें आपको क्रोम दिखने वाला डो हैंडल फ्रंट में उसके बाद रियर में यहां पे आपको ग्रिल काफी वाइड ओपन में आपको मिल जाता है जो कि कूलिंग सिस्टम जो है काफी हद तक बरकरा रखेगी आगे की skit plate जो है नीचे सिल्वर कलर की गाणिश के साथ आपको मिलती है और छोटा अमाउंट में यहां भी आपको जो है ओपन एरिया मिल जाता है इसकी डिजाइन प्रोफाइल की बात करें फ्रंट की यह कलर इतनी सुन्दर लग रही है कलर काफी अच्छा है यह रेड कलर में और इसकी जो ब्लैक के साथ यह जो कॉंबिनेशन है यह सारे जो है फाइवर है काफी अच्छी लग रही है देखने में और यह प्रोजेक्टर हीड लैंप इसका तो फॉग लैंप तो काफी जबरदस्त है साइट प्रोफाइल से अगर बात करें के लिए उपर गर आप देखोगे सिल्वर कलर की जो है आपको रूफ रेल दी गई है वाकिंग रूफ रेल रहती है इसमें एलिवेट के मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूं अगर आप चाहो आई बटन में आपको मिल जाएगा पीछे आपको काफी स्पेशियस मिलता है काफी बड़ी और काफी लंबी है और वाइड भी अच्छी खासी है तो आपको अच्छा खासा है इसमें स्पेश भी मिलने वाला है देन आपको एक चीज में दिखाता हूं जो आपको city में मिलती है वो आपको यहाँ भी मिलती है एक lane changing camera आप अगर lane change कर रहे हैं तो उसके लिए indicator आप जैसे ही प्रेस करोगे तो यह camera अक्टिवेट होगा और आपके info entertainment पे आपको सारा वो वीडियो प्ले कर देगा देन अगर बात करें इसके रियर प्रोफाइल के complete जो आपको LED में मैं इसे एक बार on कर देता हूँ और होने के बाद जो आपको रियर प्रोफाइल इसका कुछ ऐसा दिखेगा जो कि काफी अच्छा लगता है देखने में LED वर्क आपको यहाँ मिल जाता है यह देखने में connected लगता है बट है नहीं यहाँ पर रिफ्लेक्टर लगा हुआ है देन बीच में हॉंडा का यहाँ पर लोगो वाइपर डिफॉगर यहाँ पर आपका high-mounted stop lamp यह है इसका washer है जो आपका वाइपर जब आप यूज करोगे तो यह आपका washer आजाएगा यहाँ पर आपको shark fin antenna यहाँ पर smooth touch के साथ जो है आपको पीछे spoiler भी मिल जाता है अगर पीछे profile की tail lamp की बात करे तो यह तो आपको LED में पता चल चुका है यहाँ पर आपको reverse lamp जो है halogen based है और indicator भी आपको halogen based ही मिलता है यहाँ पर आईवी टेक की यहाँ पर ब्रांडिंग की गई है reflector की placing यहाँ भी आपको मिल जाएगी और यहाँ पर एक दो तीन चार total four जो है parking sensor इसमें आपको मिलता है elevate की यहाँ पर ब्रांडिंग की गई है पीछे यहाँ पर आपको camera भी मिल जाता है जो की dynamic guideline के साथ आपको मिलेगा यहाँ पर पीछे इसके bumper में आपको फिर से जैसे front में है ठीक उसी तरह पीछे भी आपको silver color की गानिश की गई है exhaust pipe इसका आपको दिखेगा और पीछे आपको यहाँ पर एक टोइंग हूप की space दी गई है then इसको open करते है 585 लीटर का सबसे बड़ा boot space भाई काफी wide है wide है काफी बड़ा सा है यहाँ पर आपको spare wheel की placing दी गई है जो की wheel का size तो यहाँ पता नहीं चल रहा है खेर कोई बात में अब अगर बात करें पीछे तो आपको boot lamp मिल जाता है grocery के लिए यहाँ पर एक हुक और एक यहाँ पर complete यह है दो हुक इसमें आपको मिलता है with partial tray partial tray भी आपको मिल जाएगा hydraulic stud यहाँ पर दिये है grab के लिए यहाँ पर है ओके यह material भी जो काफी अच्छी खासी है like अब इसके pilot side चलते है pilot side आपको क्या मिलता है वो भी एक बार देख लेते है ओके तो open होने के साथ आपको काफी जे है leather वाला feel इसमें आने वाला like यहाँ भी आपको leather upholstery मिलेगी यहाँ भी आपको leather upholstery मिलेगी because बहुत सारे company क्या करती है leather upholstery तो यहाँ दे देती है but यहाँ जो है ABS plastic यहाँ फैबरिक यूज करके जो है काम चला देती है but इसमें एक चीज अच्छा है यहाँ आपको जो आपको seat जिस tone में मिल रहा है door में भी आपको same tone मिलने वाला है like यह आपको ABS plastic है जो कि सच में scratch proof है यह आपको complete जो है silver color की गानिश door open के लिए windows के control ORVM के control यहाँ से आप ORVM unfold कर सकते है ओके यहाँ पे आप सारे control दिये है यहाँ पे bottle holder magazine के लिए छोटा से space grab के लिए और यह complete जो है आपको leather के work इसमें मिल जाते है यहाँ अगर देखे होगे तो आप height adjustable आपको manual मिलता है ठैर उसके बाद यहाँ पे आपको काफी अच्छे खासी कुष्णिंग के साथ में आपको इसका front driver seat मिल जाता है जो कि यहाँ अगर आप देखो side airbag के यहाँ ब्राइंडिंग की गई है जिसमें टोटल जो इसमें curtain side front और उधर का मिलाके complete जो है six airbag जो है company प्रोवाइड करती है इसकी की कुछ इस तरीके की है simple C होंडा के पीछे लोगो है और यहाँ पे जो है आपको lock unlock की की दी हुई है तो आपको की मिल जाते है इसके अंदर चलते हैं वाँ काफी खुबसूरत सा animation इसमें भी देखने को मिला है काफी अच्छी लगी अब इसको करते है on okay वाँ काफी जो परताथ seven inches का यहाँ पे आपको यह सही है काफी खुबसूरत seven inches का आपको यहाँ पे आपको info entertainment आपको सारा कुछ instrument cluster यहाँ पे seven inches का मिल जाता है जो कि सारे digital form में है यहाँ पे आपको ten point two five inches का इसमें आपको multimedia setup मिल जाता है with android auto apple car play के साथ में then यहाँ पे cruise control और normal cruise control नहीं है भाई यह adaptive cruise control है काफी अच्छी बात है then यहाँ पे आपको एक volume rocker मिल जाता है यहाँ पे volume rocker तो नहीं है यहाँ पे volume rocker दिया हुआ है बटन के form में यह I think scroll करने के लिए जब आप multimedia use करोगे तो scroll करने के लिए then यहाँ आपको automatic headlamp और rain sensing wiper आपको दोनों automatic way में मिल जाती है यहाँ पे आपको traction control on off करने के लिए यहाँ पे दिया हुआ है headlight level up and down करने के लिए यहाँ पे दिया हुआ है then अगर बात करें यहाँ पे जो है automatic AC मिल जाता है इसमें आपको automatic complete है यहाँ पे आपको wireless pad मिल जाता है इसके अंदर थोड़ा सा काफी deep है और काफी safe भी है आपका phone जो है slide जो है अंदर ही रहेगा गाड़ी अगर jerk भी करती है तो बाहर लिकलके तो कभी ने आने वाला इसकी guarantee तो confirm है then यहाँ पे आपको power outlet मिल जाता है 12V का यहाँ पे और 2 USB type यहाँ पे और यह एक switch है जो कि आप जो wireless pad को जो है on off जो है यहाँ से आप कर सकते हो यहाँ पे आपको 2 cup holder मिल जाता है then यहाँ पे इसका gear knob है 6 gear manual transmission के साथ मैंने आप आलड ही बताया था इसका hand brake यहाँ पे space यहाँ phone रखना safe तो है नहीं बट आप यहाँ कुछ paperwork जो है toll bill जो है आप यहाँ रख सकते हो या फिर यहाँ रख सकते हो phone आप यहाँ भी रख सकते हो then यहाँ पे एक armrest मिल जाता है जो कि अच्छे खासे space के साथ इसमें आपको मिलता है then आपको steering wheel जो है flat bottom मिल जाती है और complete जो है leather upholstery के साथ में leather wrap के साथ में then यहाँ पे इसका glove box अगर चेक करें तो glove box भी काफी बड़ा size में है और यह cool है या नहीं यह तो पता इसमें नहीं चल रहा है अगर आप ध्यान दो तो यहाँ भी आपको जो है leather के work मिलते है और थोड़ा size में जो है क्या बोलते है सोने पे सुहागा वाला जो feel आएगा वो यह वाला feel करके आएगा बिकाज यह जो है wooden finish आपको देखने को मिलेगा आजकल जो है wooden finish जो है कभी भी आप देखो तो वो rolls roy और बड़ी बड़ी कंपनियों की car में ही luxury car में ही देखने को मिलती है Honda में भी आपको जो यह छोटा सा एक जो है system जो है add किया गया है काफी अच्छी लग रही है यहाँ अगर आप देखोगे तो यहाँ पर यह आपको इससे आपको समझ आ गया होगा यह किसलिए है यह actually यह आपका जो complete जो 7 इंचिस का जो है TFT है इसके brightness को कम और जादा करने के लिए जो की काफी अच्छी बात है देन अगर देखो आप यहाँ एक छोटा से यह बटन आपको दिख रहा है इसके headlamp पे indicator वाले placing पे तो अगर हम इसे प्रेस अगर करते है तो यह हो गया lane check करने के लिए वहाँ पे जो camera लगा हुआ था वो आपको बता रहा है check your surrounding अगर आप turn ले रहे हो यानि कि आप ऐसे भी check कर सकते हो प्रेस करके या फिर आप जो है just indicate आप करते हो तो यह अपने आप automatically on हो जाएगा देखिए simple सा काफी unique सा यह feature है जो कि काफी अच्छी बात है then आपको इसमें सारे कुछ जो आपको मिल जाते है देखिए यहाँ पे जो आपको lane की persist का जो यहाँ पे एक symbol बना हुआ है जो कि आपको always lane में रखने की कोशिश करेगा कभी भी आप lane से बाहर गए तुरंट जो ही अलाम बजा देगा then यहाँ पे अगर देखे तो vanity mirror आपको मिल जाता है तो driver side बहुत ही कम ही देखने को मिलता है कि vanity mirror मिले वाह very good then यहाँ भी आपको जो है obvious सी बात है यहाँ भी आपको vanity mirror मिलेगा with light वाउ क्या बात है इसमें भी था किया मैंने notice नहीं किया ओके इसमें नहीं है यहाँ नहीं है लेकिन यहाँ आपको with light के साथ आता है ओके यह आपका जो है door पे अगर आप जो ही इसे अगर प्रेस कर देते हो door आप open करोगे तो यह light जो है आपको अंदर का यह reading lamp जो है जल जाएगा जो कि LED में है जो कि काफी खुबसूरत भी लग रही है then one touch पे आपको इसमें sunroof भी इंट्रिउस किया गया है जो कि one touch पे open हो जाता है then side curtain airbag की branding यहाँ पे की गई है जो कि आपको दिक रही है then यहाँ पे आप देखो ही सब लेदर के वर्ग काफी खुबसूरत लग रहे है देखने में जो कि काफी अच्छी बात है then यहाँ पे और तो कुछ छूट तो नहीं रहा है चलते हैं इसके पीछे AC wind की बात करें तो देखो AC wind भी काफी इसके designable है और boxy design में है यहाँ भी और यहाँ भी बिल्कुल इसके grill के जैसा जैसा इसका grill है front का ठीक उसी तरह इसका boxy design आपको देखने को मिलेगा ventilation में चलते हैं इसके पीछे पीछे आपको और क्या-क्या मिलता है उसके बारे में भीग पर बात कर लेंगे sitting comfort कैसी है thigh support, leg room each and everything आपको पीछे बैठने के बाद ही पता चलेगा then door open हुरते के साथ आपको वही आपको same जो है typical feature आपको जो front में था वही आपको मिलता है पीछे भी leather upholstery आपको मिल जाता है complete यहाँ silver की garnish की गई है windows के control, grab के लिए bottle holder और अगर बात करें इसके music system की तो complete चारो डोर में चार speaker और चार twitter की placing की गई है एक वहाँ, एक वहाँ pillar के पास में अब चलते हैं इसके thigh support चेक करते हैं इसमें बैठ के, leg room तो भाई काफी, बड़ी leg room इसमें है मैं तो आ रहा हम से इसमें लेड भी जाहूं तो काफ मेरे लिए space जो है, फिर भी बचा ही रहेगा thigh support भी काफी अच्छा है ओके, यह बंप बीच में है थोड़ा सा वैसे इसे कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होने वाला है अगर बात करें, पीछे जो है अगर बात करें, यहां पे आपको armrest मिल जाता है, जिसमें दो cup holder भी दिया हुआ है चारो headrest आपको जो है adjustable मिल जाते हैं, जो कि काफी अच्छी बात है, इसका leather repository काफी जो है, smooth है काफी अच्छा और इसकी जो sitting comfort जो है वो काफी जो है, वाइड है इसका मतलब इसके अंदर आपको बैठने, इसमें आराम से जो है, तीन जन जो है, आराम से बैठ सकते हो आपको किसी भी तरह की issue होने नहीं वाली है तो यह था एक overall review, top end variant Elevate ZX variant का है, इसमें आपको धेर सारे feature भी मिल जाते है on road pricing, each and everything मैंने आपको बता दिया, इसका DRL जो है, कुछ इस तरीके का जलता है यह रह गया था, जो काफी अच्छी लगती है देखने में, नाइट में आपको जो है, फील जादा आएगा, और खासकर इसका जो है, रात में LED का थो काफी अच्छा है, in fact मैंने जो एक बाद टेस्ट ड्राइव भी करा था, जो की CT का था, ठीक उसी से मिलता जोलता है, इसका हेड़ लैंप है, जो की काफी अच्छी बात है, विकाज नाइट में विजिबलीटी इस हेड़ लैंप से आपको complete satisfying मिलने वाली है overall वीडियो कैसा लगा, अगर कोई purchase करना चाहरा है, तो please उसको ये वीडियो जरू शेयर करना, और जाते जाते चैनल को subscribe और वीडियो को like करते जाना, मिलता है फिर next वीडियो में, फिलाल के लिए, बाबाई